हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं Advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे Interim Maintenance पर बात करने वाला हूं। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि Interim Maintenance होता है जो कि स्टार्टिंग में कुछ समय बाद मुकदमा डालने के लगा दिया जाता है और तब तक के लिए होता है जब तक कि फाइनल जजमेंट नहीं आ जाता है, ताकि जो मुकदमा डालने वाली लेडी है उसको तब तक कुछ ना कुछ खर्चा मिलता रहे, उसका काम चलता रहे। अब दोस्तों इस Interim Maintenance को लेकर भी आपके बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, तो आज एक जजमेंट मैं इस पर लेकर के आया हूं जहां पर वाइफ ने Interim Maintenance के लिए एक एप्लीकेशन लगाई थी, कोर्ट ने किस तरह से इस पर निर्णय लिया। इंपॉर्टेंट जजमेंट है दोस्तों, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि फ्यूचर में भी इस तरह के वीडियोज की जानकारी आपको निरंतर मिलती रहे। दोस्तों एक सूचना मैं आपको देना चाहूंगा वीडियो शुरू करने से पहले। अभी कुछ समय पहले जानकारी में आया है, कुछ मामले ऐसे आए हैं जहां पर लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है और अधिकतर ये उन लोगों के साथ हो रहा है जो सर्विसेज ले रहे हैं YouTube के थ्रू, लाइक लीगल चैनल्स पे आते हैं, किसी सीए के चैनल पे आते हैं, किसी डॉक्टर के चैनल पे आते हैं। तो आप सभी लोगों से विनती है आप थोड़ा सा सावधान होकर के चलें, अपना नंबर कहीं पे भी कमेंट में ना छोड़ें, किसी अनजान व्यक्ति के नंबर पर उससे संपर्क ना करें। और कोई भी रेप्यूटेड चैनल होता है दोस्तों तो वो कभी भी खुद से किसी को संपर्क नहीं करता जब तक कि वो व्यक्ति खुद उसको संपर्क नहीं करता। और दोस्तों एक नंबर हर एक चैनल पे दिया रहता है, वो ही उसका ऑफिशियल नंबर होता है। उस नंबर के अलावा यदि आपको किसी और नंबर से कोई मैसेज आ जाता है तो आप समझ जाइए कि कोई आपको चीट करने की कोशिश कर रहा है। और जहां तक दोस्तों मैं अपने चैनल की बात करूं तो हम भी कभी किसी से कांटेक्ट नहीं करते, किसी को फोन कॉल नहीं करते। हमारा एक ही नंबर है जो कि हमारे चैनल पे हमारे वीडियो के नीचे दिया हुआ है, इसके अलावा कोई भी नंबर नहीं है, क्योंकि दोस्तों टेक्नोलॉजी का जितना फायदा है उतना नुकसान भी है। और अगर आप YouTube पर किसी से संपर्क कर रहे हैं तो अगर आप उसका ऑफिशियल नंबर पर संपर्क कर रहे हैं तब तो ठीक है, लेकिन उसके अलावा किसी भी नंबर पर संपर्क ना करें। अब दोस्तों ये मामला ऐसा था कि वाइफ ने यहाँ पर एक रिवीजन पिटीशन डाली थी और इस रिवीजन पिटीशन में एक ऑर्डर को चैलेंज किया था। ये ऑर्डर दोस्तों 15/5/2001 का था, सिविल जज जूनियर डिवीजन लुधियाना का ऑर्डर था, जिसमें वाइफ ने under section 18 of the Hindu adoptions and maintenance act 1956 में Interim Maintenance की एक एप्लीकेशन लगाई थी और एविडेंस रिकॉर्ड करने के बाद कोर्ट ने इस एप्लीकेशन को अपने पास पेंडिंग रख लिया था, मतलब कि इस पर ऑर्डर नहीं किया था। अब दोस्तों वाइफ ने बोला कि उसके पास खुद को मेंटेन करने के लिए सफिशिएंट सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और उसको Interim Maintenance दिलाया जाए। और हस्बैंड ने यह कहा कि जो उसकी वाइफ है वो कंप्यूटर ऑपरेटर है और उसको पांच हजार रुपये पर मंथ सैलरी मिलती है। वाइफ ने भी बताया कि उसका हस्बैंड उसको फिजिकली और मेंटली टॉर्चर करता है, उसके साथ रहना नामुमकिन है, तो, तो उसकी मजबूरी है कि उसे अलग रहना पड़ रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर कोर्ट ने पूरे मामले को देखा, हस्बैंड का जो वर्जन था जिसमें उसने बताया था कि मेरी वाइफ जॉब करती है, पांच हजार रुपये पर मंथ कमाती है, उस वर्जन को भी देखा और वाइफ ने अपनी तरफ से जो वर्जन दिया था उस वर्जन को भी देखा और सारी चीजों को देखते हुए डिसीजन लिया कि हस्बैंड को दो हजार रुपये पर मंथ मेंटेनेंस वाइफ को देना पड़ेगा और उसका बच्चा भी था, तो इस वजह से दो हजार रुपये पर मंथ मेंटेनेंस का ऑर्डर कर दिया और साथ ही ये ऑर्डर एप्लीकेशन फाइल करने की डेट से किया गया और अब तक का जितना भी एरियर था उसके लिए उसे तीन महीने का समय दिया गया कि तीन महीने के अंदर अंदर आप पूरे एरियर का भुगतान इनको कर देंगे। तो दोस्तों यहां पर भी वही स्थिति है जो कि मैंने पहले वीडियो में बताई कि वाइफ अर्निंग थी, उसके बावजूद भी कुछ मेंटेनेंस बांध दिया गया। वैसे तो देखिए हर एक केस की परिस्थितियों पर डिपेंड करता है, फैक्ट्स पर डिपेंड करता है कि ऐसा होगा या नहीं होगा, इसलिए किसी के भी ऐसे केस का यस या नो में आंसर नहीं दिया जा सकता। पर फिर भी दोस्तों एक थोड़ा सा समझने को तो हमें मिलता ही है कि अगर इस तरह की स्थितियां हैं तो फिर कैसे डिसीजन लिया जाएगा। तो आप लोगों की हेल्प के लिए जजमेंट का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां जाके आप इस जजमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं, पूरा पढ़ के पूरी जानकारी ले सकते हैं इसके फैक्ट्स की। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.